नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Indian Gardening चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं अपने terrace garden को, जिसे मैंने छत के ऊपर छोटी सी जगह में किया हुआ है और मैं इसे बहुत सारी सब्जियां प्राप्त भी कर लेता हूं। तो दोस्तों, वर्तमान में अभी ये December का महीना है और December के महीने में आप सब्जियों का उत्पादन अच्छी तरह से छत पर बिना किसी परेशानी के कर सकते हैं। इस टाइम में बहुत कम रोगों की संभावना होती है और सब्जियों की उपज काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने अपने छत के ऊपर गमले में लगाया है ये फ्रेंच बीन्स। ये बेल वाले बीन्स के पौधे हैं और इसमें बेल वाले पौधे में बहुत ज़्यादा हार्वेस्टिंग होती है। इसमें गुच्छों में बहुत ज़्यादा आपको हरी सब्जियां प्राप्त होंगी। दोस्तों, इस तरह के मैंने और भी बहुत सारे वीडियो अपने चैनल पे पहले से बना रखे हैं, जिसमें आपको मिट्टियों की तैयारी, पौधों की देखभाल, उनमें लगने वाले रोग एवं उसके निवारण के संबंध में बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो आप मेरे चैनल पे जाके आप अन्य वीडियो को भी देख सकते हैं। दोस्तों, यदि फ्रेंच बीन्स के बारे में हम बात करें तो फ्रेंच बीन्स को उगाना काफ़ी ही ज़्यादा आसान है। ख़ास तौर पर यदि अक्टूबर से अप्रैल तक के बीच के महीना हो तो इसमें इसमें रोग लगने की संभावना बिल्कुल कम होती है और बहुत ही अच्छा हार्वेस्टिंग होता है। ये जो समय होता है वो बिगनर्स के लिए, जो शुरुआत कर रहे हैं गार्डन का, उनके लिए बहुत ही अच्छा समय होता है और इनके लिए बहुत ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी की भी आवश्यकता नहीं होती है। यदि आपके पास किसी भी प्रकार की मिट्टी है और उसमें यदि आप थोड़ा सा बायोजाइम, केंचुआ खाद वगैरह का प्रयोग करके यदि इस बीज को लगाते हैं तो आपको बहुत ही अच्छी उससे हार्वेस्टिंग हो जाएगी। दोस्तों, यदि गमले की बात कर ली जाए तो गमले के लिए आपको चाहिए होगा मिनिमम बारह इंच का पोट, क्योंकि उससे ज़्यादा यदि आप छोटा रखते हैं तो बेल वाले प्लांट्स को उगाने में आपको काफ़ी ज़्यादा कठिनाइयाँ हो सकती हैं, उनकी ग्रोथ पे असर पड़ सकता है। तो मिनिमम जो है बारह इंच का पोट होना चाहिए। बारह इंच से मतलब ये होता है कि उसमें जो गहराई होनी चाहिए वो बारह इंच और ऊपर का जो चौड़ाई होना चाहिए डायमीटर उसका, वो भी लगभग बारह इंच ही होना चाहिए। तो उसमें अच्छी खासी मिट्टियाँ आ जाती है और उसमें बहुत अच्छे आपको हार्वेस्टिंग प्राप्त होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि ये जो फ्रेंच बीन्स हैं वे बिल्कुल रोग रहित हैं और बहुत अच्छे हार्वेस्टिंग होते हैं। और इसमें कोई ज़रूरी नहीं कि एक बार हार्वेस्टिंग के बाद पौधा को नष्ट करना होगा, आप इससे कई बार हार्वेस्टिंग प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए समय-समय पर आपको बस इसमें थोड़ा सा खाद ऐड करने की आवश्यकता होगी। दोस्तों, मैं आपको यहाँ एक बात और बताना चाहूँगा कि सब्जियों की गार्डनिंग करने से पहले मन में ख्याल आता है कि इतना सारा परेशानी कौन मोल लेगा, इससे सस्ते में होगा कि आप बाज़ार से सब्जियां खरीद के खा लें। लेकिन मैं आपको यकीन के साथ कह सकता हूं कि मैं लगभग चार पाँच वर्षों से अपना terrace gardening कर रहा हूं और इन सब्जियों का जो स्वाद है, आप यकीन मानिए बाज़ार की सब्जियां उसके तुलना में कुछ नहीं है। बाज़ार के सब्जियों के स्वाद और इसके स्वाद में बहुत ज़्यादा अंतर है। और डॉक्टर डॉक्टरों के सलाह के अनुसार भी आप जैसा कि जानते होंगे कि ऑर्गेनिक सब्जियां जो है वो आपके सेहत के लिए कितने ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है।
दोस्तों, इसके अलावा मेरे terrace garden में अभी वर्तमान में टमाटर के भी कुछ पौधे लगे हुए हैं और आप जैसा कि देख पा रहे होंगे कि उससे भी मुझे हार्वेस्टिंग प्राप्त होना शुरू हो गया है और इससे भी लगभग एक पौधे से मैं एक किलो के आसपास टमाटर एक बार में हार्वेस्टिंग करता हूँ और इसमें ये भी पौधा जो है एक बार में नष्ट नहीं होता है। इसमें जैसे जैसे आप नीचे से हार्वेस्टिंग करते जाएंगे ऊपर से बहुत सारे इसमें फूल और छोटे-छोटे जो है बेबी फ्रूट्स इसमें लगते रहेंगे और ये भी आपको लगभग दो महीने तक ये पौधा भी आपको चलता रहेगा। और इस तरह इसके बारे में बात कर ली जाए तो इन सभी पौधों को मैं बाज़ार के बीजों से बहुत कम ही उगाता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर जो अपने बीन्स के पौधे देखें उससे मैं बीन्स के बीज तैयार कर लेता हूँ। और साथ ही ये जो टमाटर आप देख पा रहे होंगे, इन टमाटरों में से भी जो मेरे टमाटर ख़राब हो जाते हैं उन टमाटरों को मैं क्यारियों में मिट्टियों के साथ मिक्स कर देता हूँ, उसमें बहुत सारे पौधे मेरे तैयार हो जाते हैं और उन्हीं पौधों को मैं क्यारी में लगाता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने जो अपना एक क्यारी बनाया हुआ था छत के ऊपर, पिछले वीडियो में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप देख लेंगे। तो जैसा कि उसमें देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे आलू इसमें मैंने लगा रखा है। उम्मीद करता हूँ कि इससे पाँच से दस किलो आलू हमें हार्वेस्टिंग होंगे। और ये आलू जो है ये भी कोई बीज खरीदने की आवश्यकता नहीं है। आपके घर के किचन में जो आलू इस मौसम में, अक्टूबर नवंबर के मौसम में बहुत सारे उसमें जो है नए नए स्प्राउट्स निकलने शुरू हो जाते हैं, तो उन आलू के छिलके को मैं इसके अंदर डाल देता हूँ, मतलब एक कतार में, और उसके बाद मिट्टियाँ उसके ऊपर से डाल देता हूँ। और बस जैसा कि देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे आलू के पौधे मेरे तैयार हो गए हैं। इसके अलावा मेरे छत के ऊपर क्यारी में ही अमरूद के भी पौधा लगा रखा था, वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं हो, इसके लिए समय-समय पर उसकी प्रूनिंग भी करते रहता हूँ। इसके अलावा मैंने इसमें आम का भी एक पेड़ लगा रखा है, यदि वो भी फल देगा तो मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा और आपको दिखाऊंगा। इसके अलावा मैंने बहुत सारे डिफरेंट सब्जियां इसमें लगा रखी है, कुछ गोभी के भी एक दो पौधे लगा दिया है। उसके अलावा आप देख पा रहे होंगे कि अभी जैसा स्क्रीन पे मैंने एक डकपोट बनाया हुआ था, तो डकपोट में मैंने ये धनिया लगाया हुआ है। तो हमें अपने धनिया का जो आवश्यकता होता है, धनिया पत्ते का, ये सब्जियों के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है, तो ये हमें घर से ही प्राप्त हो जाता है। इसके बारे में भी मैं आपको बता दूं कि इसका भी पत्तों का जो स्मेल होता है वो बाज़ार के पत्तों में बहुत ज़्यादा स्मेल नहीं आता है, लेकिन घर से आप दो चार पत्ते ही यदि तोड़ते हैं उसमें बहुत ज़्यादा स्मेल आता है। यानी बाज़ार के जो धनिया पत्ते होते हैं उसके मुकाबले घर का जो धनिया पत्ता होता है वो बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है। आप उसे आराम से आप घर में उगा सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप अभी देख पा रहे होंगे कि मैंने एक बैगन का भी प्लांट लगा रखा है, उसमें भी बहुत अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। आप देख पा रहे होंगे कि कितना स्वस्थ है मेरा इसमें बैगन।
तो आप इस तरह के बैगन भी लगा सकते हैं। बैगन लगाने के लिए थोड़ा सा बड़े पोट की आपको आवश्यकता होगी। तो मैंने इसके लिए इस्तेमाल किया है फिश टैंक का। फिश टैंक से गमला बनाने के लिए मैंने जो वीडियो बनाया था उसका लिंक ऊपर आई बटन से आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप चाहें तो देख सकते हैं। मैंने एक फिश टैंक से दो दो गमले बनाए थे इस तरह के। तो एक गमले के लिए यदि आप एक बैगन का पौधा लगाते हैं तो आप उसको अच्छी तरह से बहुत अच्छी हार्वेस्टिंग होगी। और इसके अलावा मेरे गार्डन में बहुत सारे छोटे छोटे बहुत सारे गमले हैं, उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बहुत सारी सब्जियां मैंने लगा रखी है। जैसे कुछ लहसुन की कलियां लगा दिया था क्योंकि उसके जो पत्ते हैं वो सब्जियों में काम आ जाते हैं। साथ ही कुछ हरे मिर्च वगैरह और कुछ धनिया पत्ते वगैरह लगा दिए थे। और कुछ अलग अलग प्रकार के मेरे गार्डन में फूल भी देखने को मिल जाएंगे आपको, जैसा कि गुलाब देख पा रहे होंगे, ये चार साल पुराना पौधा है लेकिन अभी इसमें बहुत अच्छी तरह से फूल लगे हुए हैं। इसके साथ ही अभी जो आप देख पा रहे होंगे ये पत्ता गोभी है। तो मैंने थोड़ा इसमें चार पौधे ही लगाना चाहिए था, लेकिन मैंने छः पौधे लगा दिया था, परंतु मेरी मिट्टियों का हेल्थ जो है अभी ठीक है, इसलिए ये भी बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है। और इसके साथ ही आप बगल में देख पा रहे होंगे तो मैंने कुछ ये मेथी के पत्ते लगा रखे हैं। इसका मेथी पराठा वगैरह बनाएंगे, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और घर के मेथी पत्तों की तो बात ही कुछ और है। साथ ही आप देख पा रहे होंगे कि मैंने कुछ गमले में ये जो स्ट्रॉबेरी प्लांट्स लगाए हुए हैं, ये भी मैं हर साल नहीं खरीदता हूँ। ये जो प्लांट्स हैं वो अगले साल इसमें बहुत सारे प्लांट्स बन जाएंगे, उसके लिए भी मैंने वीडियो सेपरेट बनाया हुआ है, आई बटन से आप देख सकते हैं। और ये चाइनीज रोज है, ये गुच्छों में खिलता है, इसमें सुगंध नहीं होता है, परंतु देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसके साथ ही आप घर में चाहें तो गोभी भी लगा सकते हैं। जैसा कि देख पा रहे होंगे कि मैंने फिश टैंक वाले जो बॉक्स थे उसमें दो बॉक्स में लगभग छः छः प्लांट करके लगा दिया है और ये भी काफ़ी अच्छे स्वस्थ हैं। मुझे उम्मीद है कि इससे भी आधे किलो से एक किलो तक के एक एक गोभी प्राप्त हो जाएंगे। साथ ही मैंने कुछ यहाँ पे ये जरबेरा के जो फूल देख रहे होंगे, जरबेरा है और मैरीगोल्ड का फूल है। साथ ही कुछ अलग अलग गमलों में कुछ पालक के भी पत्ते लगा रखे हैं। तो इस तरह से बहुत सारे यदि आप डिफरेंट डिफरेंट सब्जियां लगाते हैं तो आपके घर में बहुत सारे जो रिक्वायरमेंट्स होते हैं वो आपके गार्डन से ही पूरे हो जाते हैं। तो इस तरह दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि मैंने अलग अलग बॉक्स में बहुत सारे गोभी वगैरह लगा रखे हैं और नींबू के ऊपर मैंने दो दो सेपरेट वीडियो बना रखे हैं, उसे भी आप चाहें तो देख सकते हैं। ये मेरा नींबू का प्लांट बहुत अच्छा है, ये बारहमासी नींबू है। इसमें सालों भर एक नींबू तैयार होंगे तो दूसरा छोटा छोटा बेबी फ्रूट्स नज़र आएंगे और साथ ही कई सारी इसमें आपको कलियां नज़र आ जाएंगी जो बेबी फ्रूट्स बनने के कगार पे हैं। दोस्तों यह December का महीना है और अभी मैंने दिखाया कि अभी December के महीने में मेरे गार्डन में कौन-कौन से सब्जियां और फूल लगे हुए हैं। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हुआ हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। और हाँ, वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि यदि आप किसी खास पौधे को लगाना चाहते हैं या उसके बारे में आप जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताइए। यदि मेरा वीडियो पहले से बना हुआ होगा तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा या कमेंट करके ही आपको दे दूँगा, और जहाँ से आप चाहें तो देख सकते हैं। और यदि मेरा वीडियो पहले से नहीं बना हुआ होगा तो मैं आपके लिए स्पेशल एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा सहायता मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य यही रहता है कि आप भी देखें, सीखें और इस चीज़ को करें। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। आपका दिन।